हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आप सबका मेरी एक नई वीडियो पे, जिसमें हम class 10th की एक थ्योरम pythagoras theorem के बारे में पढ़ने वाले हैं। वैसे तो ये class 10th की थ्योरम है, बट जहाँ तक मेरा मानना है कि अप्रॉक्स हर क्लास में इसका यूज़ है क्लास 6 टू 12। तो ये वीडियो ना सिर्फ class 10th के लिए बल्कि सारे स्टूडेंट्स देख सकते हैं कि pythagoras theorem का proof कैसे करते हैं। इंपॉर्टेंट है ओनली 10th वालों के लिए, क्योंकि उनके ये proof कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए थ्योरम, इस थ्योरम को करने से पहले 10th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए मैं बता दूं theorem 6.7 है, एक बार उसको ज़रूर पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आपकी ये थ्योरम और भी इजी हो जाएगी और इसको करना इजी हो जाएगा। तो देखिए theorem 6.7 कहती क्या है। theorem 6.7 में लिखा है कि if a perpendicular is drawn from the vertex of a right angle, कि एक right angled triangle है और राइट एंगल से हम हाइपोटेन्यूज पे कोई भी अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, then both the then both the triangle on the both side of perpendiculars are similar the whole triangle to each other. So देखिए कहा क्या गया है इस थ्योरम में कि अगर एक ट्रायंगल है आपका ए बी सी, जिस पर ये right angled triangle है और राइट एंगल के वर्टेक्स से आप हाइपोटेन्यूज पर अगर कोई 90 डिग्री का एंगल बनाते हैं तो जो दो ट्रायंगल बनेंगे, अगर मैं इसको 1 और देखो ये दो ट्रायंगल बन गए, ये दोनों ही ट्रायंगल इस पूरे ट्रायंगल के सिमिलर होंगे। मैंने लिख दिया triangle A D B and triangle B D C is similar to triangle A B C. ये आपकी theorem 6.7 है 10th क्लास में। इसका यूज है आगे, क्या यूज है वो देखेंगे हम आगे। देखिए उससे पहले क्या pythagoras theorem क्या कहती है कि in a right angle triangle, कि अगर किसी ट्रायंगल में राइट एंगल बन रहा है, the square of the hypotenuse, hypotenuse means AC का square is equal to the sum of square of other two side, that means A B square plus B C square. ये आपको proof करना है। तो देखिए proof करते हैं। जो हमने ये लिया है यहाँ राइट डाउन करा है, इसके अकॉर्डिंग चलते हैं। क्या कहा गया है कि triangle A D B is similar to triangle A B C. तो देखो अगर दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो भी इक्वल होता है। That means A D upon A B is equal to में A B upon A C. Corresponding side लेनी है, देखो ए डी लिया तो A B and A B upon A C. वैसे तो तीनों होती है बट यूज हमारा इन दो का ही है, ये हमने नंबर वन मान लिया। मैं इसके आगे ही कर देता हूँ। Triangle B D C is similar to triangle A B C, ये भी हमने ऊपर वाली थ्योरम से पढ़ा। तो जहां से क्या हो गया कि C D upon B C is equal to में बी सी अपॉन ए सी। तो देखिए अगर मैं इसको यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई करवा देता हूँ तो A B square will be equal to A D into A C, and यहाँ देखिए B C square will be equal to C D into A C, यही होगा। मैं इसको नंबर वन एंड इसको नंबर टू मान लेता हूँ, ये मैं यहाँ काट देता हूँ। तो देखिए add one and two, that means A D into A C plus C D into A C is equal to में A B square plus B C square. देखिए इन दोनों में मैं ए सी कॉमन ले लेता हूँ, ब्रैकेट में बचेगा A D plus C D is equal to A B square plus B C square. देखिए ए सी यहाँ पे मैंने एज इट इज लिख दिया and A D plus C D, A D plus C D that will be equal to A C is equal to A B square plus B C square and A C into A C that will be equal to A C square is equal to A B square plus B C square. और यही प्रूव करना था कि A C square is equal to A B square plus B C square. देखिए यही टू प्रूव में था एंड यही हमने यहाँ नीचे आकर प्रूव कर दिया। इसके आगे हम लिख देते हैं हेंस प्रूव्ड। तो ये तरीका था pythagoras theorem proof करने का। theorem 6.8 है आपकी class 10th में। अगर वीडियो समझ में आ गई हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी आपको, मेरा पढ़ाने का तरीका कैसा लगा। और अगर आप मेरी वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।